कच्छेया एगारा पर्ने वाइवेनियर लाए मेरो एस YouTube चैनल Dreams Learning जन्मा स्वागत छा आज मा कच्छेया एगारा को वाइवेनियर को लागी Edgar Allan Poe को Short Story The Oval Portrait को Summary ले राया कुछू कथा को बारे मा राइटर को बारे मा मैं एस बंदा अगीलो वीडियो मा जानकारी दीशके कुछू अब एस वीडियो मा मा अथालाई नेपाली मा बनना गयरे कुछू साथे माल यो डिफिकल्ट ओड अरू पनी साइड मा राख देखुछू जुन चानी पायावेनियर को लागी यहल फुल उन्छ Story बजणको लागी यह स्टोरी मा यह गारो सब्दारू एकदम धेरेने चानी चानी यह कथा बुझन अली गारोंच पहला त्ये दिफिकल्ट ओड अरू नेख धालाई बच्छू और मोर्य जाएड त्ये दिफिकल्ट वीएड बाट ओड़ा अरू ने खुल्ट इस ऐसेली दिफिकल्ट ओड वर्योंच अटो में डिस तपर देखुछू में अलिस्ट करिदारि प्लीक्षि न फुल्सू first में मैं स्टोरी सुरू कर्श अटाओ The sotow into which my valet had ventured to make forcival entrance, rather than permit me in my desperately wounded condition to pass a night in the open year, was one of those piles of coming old, gloom and grandeur which have so long frowned among the epinines, not less in that in fact that than in the fancy of Mrs. Radcliffe. So this is the first sentence, opening sentence of the story यो कथा को सबन्दा first sentence हो जुने क्दम लामो छो लगग लगग जान जने चार लाइन को sentence हो तेरेगे क्लाजर रिच मा जोडिये को छो The सटाव into which my valet had ventured to make a forcible entrance ये ले क्ये बताऊँ सबनी उराकुने सटाव मा नायाटर को जुन बालेट ले forceful इन्टरी गरने साहस करयो Rather than permit me in my desperately wounded condition येस्तो मेरो ये desperately wounded condition मा येस्तो नाजुक अवस्तामा बाई बाईर बश्न गारो उनी अत्वा बाईर बश्न नदी नको लागी forcefully तेरेगे बाईर बाईर बश्न नदी नको लागी बाईरो लिटोखारो खोल देवस्तागर चाहस Was one of those piles of coming gold, gloom and grandeur रयो चाहनी gloom रा grandeur ये बभ्वेता, बिशालता, beauty रा ये sadness देटेए मिस्येको ये तिस्तो खालको चाहनी सटाब चाहनी चुन काहसा एपनाइनस मा चाहनी अजिन फ्राउन बनेको असते ये ताइगी एको फर लॉंग टाइम, लामा समय तो ही ये ताइगी एको येसमा मान चरू अबस्टे को अबस्ता छा Not less in that in fact than in the fancy of Mrs. Radcliffe Mrs. Radcliffe अनी जन राइटर चाहनी गोथीक अनी ये इस्परनाच्राल फिक्षिनल राइटिंग को पायनियर कुरूप मान लीइन चाहनी Mrs. Radcliffe अनको कथा को जन फैंसी जन इमेजिनेशन को जस्तो कैसल जस्तो किला जस्तो ठाउं तो रियल मात उने ले देख्षन To all my appearance it had been temporarily and very lately event ཆ नेन्टर येहरे अहादा खेरी तेसको ओरीपरीका ध्रीषिया लाई अंकल नियाल हादा ये शाधर अब्जर्ब गरदा खेरी येकी वोच नि भाखyang आल्सार येके भंच आहे ते elétक गीये को खालको देखिंचे ये ये फालकु खालक छे तो आजे भना खरी यहाँ इसमल तावर आप एक शोल नगा है क्यों फिवाल निए आप घृतलन समय द्यों चारा में आज़ कुंसेप रिद्र कृट्राशा फिवाल क्यों आप उने लिड्स देकोराशन आप नि फिर्द में लिड्स देकोरेशन आप बिसरे और अल्कीति यह हैर्ढोरतRa किके प्रेड किसमको को इस्ताथभा भात किसमको शाय रीज शाय आतिक घडड कई单 तरह रीच शाय थाय यह एंटिक घ्र आन्ये इट स्धुँल फाउंग वित यहाल मीद्यश्ट्री नहीं करने डीक्ड थाल कमाने हाट है अदिक्सटाइल आर्ट पन चान लाए आड भी अद वी तो अने बेगड वीज और मैं बेल्या वीद के लिएको शजे को चाहिए भी तारोई तो वालारो तो टुगेदर विद ऐन अन्जूशल गेट ठ्रीम और आणी हाने है, आँग फर सब्सक्राज्टाइर हाहा, लिए भाड़ आणी आइसा स्वागे का साहर घंगे काे टृट आले का इसमने किसम बारत आहा है। था ताहरा है नाहिए। को नहीं आचास साथ है। उन्सेर वोन्डरफूल's चाहो रेंडर नेसरे। in this painting my incipient delirium अनि शुर मा अले ब्राह्मा आत्म किसमकोAK लखंक हो रील तो roku sereνη उन्हों वा उंद नाहरो ऑनािपर सनद्धकोर इंट्रेस द्यान एकासन कर से सिंस थे ये ज्यक्त कली तौंधी ह्रेसिंटान वर यैक जले सेjal m माताइक रागी है जव कैनल राखthe राकने कि में मीνदख भार्णा के स्वेपी काता है टो कास बताइस ने बैर साह एंटो रोपन फार एंड इंड रहें आज रहें जाओन हिंगा है लिए अ बैरंग वाग वाग मुत अगे शुटियोगा से फिर्च आड देघ अ एकी करने हो जाजा है आज कैसे दो टां बैर स्तर्श से बताइस ने अरो इना रावा हुटो लफन कि आपने कवी छेखे तर न हम ऑने के वाड़ पी त्ल मिनक भी मोचा जाया को हो चाह को आप लुजा हो और थागाइड सिनम घर हा न बाधा जितना को नहीं हो फटनी जलुड है महां आके भेट दोसर Kr लग माज हण किसे फिक्रोना हुर아서 आपकुलचल अिरामय गेड़ अधाट सिरा जिए आगिडा शेह लोग पर्पोरते ठेकिटाइचेंगा съप्षाग रेपली आप इना गेजडर बैदम अवहिं थैह सिपसी ही तो मचा सीजारी आड आर् किटेक्ट्चर्ण需要 फिर्ट, इबाइबर प्रोपन्त मु phi मारते ह क्यों और रिट्वक में और रिटान और विली निज़ करें तुक्थ परें।ट थे का रह ज़े रही है लोगा रहा उपवारा हुआ थे रहा परें। अधिस दाने सी देन ब होता है। आप तेपर सी देन जाय है बाय का छिज आज वर ला कही है फोता है। रदर देन दिपाइ सा शुम्बरिंग बालट ते उसको अपने एटेंड दिया नाद दुहा दीन आफ एली डूरा चाहिए उली कंडल लाचा के गर्चा ते पॉजिशन चेंज गर्चा कि नो इन तलाए दिप्ली अटाए रायागए गचा एक चाहिए अचाहिए लाचाहिए रमने कुछा फदेख पनी जावली ऐघिटी गर्सकेल निया टर लिक एजर सवनी तु के लिवा ठीटी एक्राजेशड आचा अलिपोसें जार्सू मैं अग्रसू अनी I placed I placed it so as to throw its ray more fully open the book but action produced and effect altogether on anticipated the candle auto the candle leading the poison to be taken as a on फोडिति भीक ओन्म इसी टीडने को नश्ति प्रग्द कर नावट है तौिन सब्सक्राइब एक सी घ्र कर नक्स तौिन न श्ति वें देखसे ओ करना चागे तो है जिस्टिंड है नेन देक्स थे ले जेखसे तो नहीं आप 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 सो निए नग कर द एगे जिए ने ओन न और आचा निटा रूमा आवल जिसा थियो तिया चानी तुका लाट पचा उन्या निटा को लाट पर शा प्रसा अध बिन थेब जां रून इंतु निटाइड बेड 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 पॉस्त थास आई शा इन विविट लाट पिच्छर अल अननोर तीस्टी फूर अलोले कियो नि तकेंडल पिस में उलाई, नोट सिरी लेक्टर जखा हुदbank internally फिस में ल्यां पिक्ट्र देख्चतर रही है अनोट सिरी थचा। फिक्टर ढूंहान, ऑल मा उननुति पिक्टर देर धुसा हुदा आई छाल याई वी वीली लिवान देख्छतर हुदBO अलाई एक पिक्चर अल उन्नोटिस्ट पिक्चर विले जेक्षा okay so it was the portrait you painting you saw a picture there and the picture was unnoticed notice नागर एको picture it was the portrait of a young girl young girl just repainting into a man would when you are a kitty worker I mayma parivartan gari ki you are a kitty ko picture shate I glanced at the painting hurriedly and then closed my eye my lesson painting here a target painting here this was my life automatically bandha gari I glanced the pain at the painting hurriedly and then closed my eyes why I did this was not at first apparent even to my own perception depending on the painting my eye automatically and then closed my eyes why I did this was not at first apparent even to my perception so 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 he did not know but while my lips remained thus short I ran over in my mind mind my reason for so shorting them it was an impulsive emotional moment to gain time for thought to make sure that my vision had not deceived me so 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 to come and subdue my fancy for a more sober and more certain gaze in a very few moments I again looked fixedly at the painting this was it you you actually a single this was very unique as a painting my hair so it's fixed where I will hear so you know money depending painting like definitely take away a little feeling to totally a which is so you know so this is fairly it's a fixed lip painting my hair so I make a portrait layer so that I now saw a right I could not and would not doubt for the first flashing of the candles upon the canvas had seemed to dissipate the dreamy stupper which was stealing over my senses and to startle me at once into waking life so that I now saw a right right means is proper okay that now I saw proper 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 and I could not and would not doubt about the light sangha gonna for the first flashing of the candles upon that canvas had seemed to dissipate okay disappear the dreamy stupper I have the dreamy stupper stupper means insensibility the picture particular insensibility the portrait I have already said was that of a young girl portrait of a young girl okay it was a mayor head and soldiers done in what is technically term a resonate manner resonate painting portrait portrait and borderless without border painting portrait border less much in the style of the favorite heads of Sully Sully Thomas Sully is an American portrait painter is an American portrait the arms the arms the bosom and even the ins of the radiant here melted imperceptibly into the vague a deep shadow which formed the background of the wall the painting is painting portrait portrait part the sub-mores background the portrait background clearly identify the frame portrait portrait oval shape portrait picture frame oval shape richly gilded and filigrid in more skew more islamic architectural style color golden color paint frame as a thing of art nothing could be more admirable than the painting itself the painting the painting painting but it could have been neither the execution of the work nor the immortal beauty of the continents which had so suddenly and so vehemently moved me the painting attraction moved painting whatever moved vehemently passionately and continents face portrait face picture face picture face painting style frame attraction attraction which and this painting lovely list of all could it have been at my fancy second from its half slumber and mistaken the head for that of living person second from its half slumber and mistaken the head for that of a living person I saw at once that the peculiarities of the design of the visionating and of the frame must have instantly dispelled such an idea such idea must have prevented even its momentary entertainment thinking honestly upon these points I remained for an hour perhaps half sitting half reclining with my vision riveted upon the portrait and totaled at length at length satisfied with the true secret of its effect I fell back within the bed and I had found the spell of the picture in the absolute life-likeliness of the expression एह जिवनता किसिम को रियल मांसी यह से दिखिने है साथ किसिम को पड़ दिखिनी है आध़ासने Guardi- fy अहान राणी को फैक नहीं प्रहिलिल यह से तोफिन में चसेपूूWasया इस लीतम आ बहा रियल मांची बाष्ता भीकता है игр तोफिसम को पैंटिखिन न्युए प्रथी संस्ikat प्रथी ते कंपर्थी उसले रगारा मुझा रूरीघ। एक अप्रथी ते कंदेल अवरम इदफ फरम पूर्मना पोस्टी कि विए ते कंदेलजा जामरेती की ते पेंदी कि पार्थी जानक टूनघए लिक आए रिक को तुछ अन्यार्ट कला मैं गुट एलोड निव का अनुटन आए तुछे मजें, हम सकता है, लिए तुछे अनुटन अनुटन में पांगी दिनुटन नमा अनुटन कीरनी देखा चूले लिए, निक ही निवे, शॡ़ निवे, निवे अधेयर रिर्टाइळ गारी में प्रियुक्त है जुनके लेखने का हैं से बाईयरे का पईया है teasing guy चैन्यानमेантक का आत्या में टेकनिक यह नी्हिंट फार स्टोरी वी इतार और को स्टोरी, यह ना महीं खुरांばい टेकनीक अफर आफ्टर राफ्टर फांदी आफ नाटर राफ्टर वालोम देयर नेर्टर राफ्टर बारी पांटिंग की लिह इतार पांटिया। शी means the object in the painting, she is the wife of the painter, was a maiden of rarest beauty, rarest beauty, उनको जसते सुन्दर ता अरु को चाहिना, she is the most beautiful, अग्दम आमरे सुन्दर, सुन्दर ही, and not more lovely than full of clay, happiness, बारी पुर्ना, अनन्द ले, बारी पुर्ना, अग्दम सुन्दर ता की खानी, and evil was the hour, अनि अब उनको लागे दुखत गडी तब भायो, evil was the hour, when she saw and loved and wedded the painter, तर उनको अभी साप आई, जिन्दगी को, नरामरे कुराने, अब उनको यवडाँ पेंटर संग बिवा भायो, अब ही पेंटर, कस तो खालको था, he is passionate, he is passionate, he is having strong feeling towards something, passionate, he is having strong feeling towards something, and aster, aster means strict in moral and manner, and having already a bride in his art, या विया सिन इस आईरणी है, उसको bride उसको art हो, दो ही marriage now, अले उसको अले उसको wife उसको अले उसको wife उनको शाह, so, इना दा, बड़ी टाहम उले के कर से, इस बरत हाऊंच, he is too much obsessed with the art, he is very much engrossed or very much passionate for painting, painting को लागे, art को लागे, वागे उसको पैसोनेट सा, लाइक शको wife उसको, okay, art बने को, she a maiden of rarest beauty, युक्रा दूर्रे को शाह, maiden of the rarest beauty, maiden, so unmarried, okay, maiden of the rarest beauty, and not more, not more lovely than full of glee, युद फिर दूर्रे यु, युई लाइन दूर्रे को शाह, and all light and smiles and frolic, frolic storm, okay, so frolic storm means she is jolly, she is playful, she is happy, she smiles, she is light hearted, as the young fan, so she is compared with fan, baby of tear, इना निर्दस, इना, क्या बन चलाह, कॉमल, हैना, kind hearted, very innocent, loving and cherishing all things, so she loves everything, सब बे कुरा लाइन लाइ, सब बे कुरा ला माया गर्षिन, cherishing, so affection, it means showing affection, she shows affections to all things, letting one ली दा आर्ट, आर्ट लाइ मत्रे उनली कियाना गर्षिन, उसको अस्बेन ले उनको उनको शारी, उनको अस्बेन ले बड़ी आर्ट लाइ बड़ी फोकस करने, उनले बड़ी, लाइक साउता बन चेनी, साउता किसी उनको बिहेव करने, so which was her rival, उनको पर्थी दोंदी पनी छो, किना उनी उनी रा आर्ट को बिच मां के थे बड़ी डिटा कनेक्शन थियो, उस्बेन उनी पर्थी बड़ी बड़ी आर्ट पर्थी इंक्लाइन थियो, तिसका उन आर्ट लाइक राइबल लागे, बड़ी ओल्य दो आर्ट लाइबल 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 लाइबल, थे बड़ी शो पर्थी इंक्लाइबल लाइबल लाइबल, को पैले तेसे करें ब्रॉस जारो मारि प्रॉक का इंस्तुमेंट उर्मा बाद भीजी होने बडी तरह प्रकक्नाइख नियु भी जाए लिए इस लेट मुझा है लो फिए गांट। for this lady to hear the painter speak of his desire to portray even his young bride because of immense beauty because of excessive beauty the painter ले ले जाने अपना वाइफ को पूर्टे बावना चाया तो कुरा पुस्ताफ गरियो शी वाज हम्बल उनी नम्र थिन बादर थिन अनस्त थिन अविदें पनी थिन अगयकारी पनी थिन and sat meekly for many weeks in the dark husband को लागी gently है वालादमी तरिका बाट हरे कुरा मांदियर पैंटिंग को लागी तो पूर्टेट को लागी उनी चानी अपताओं संगा पनी एकेठामा बशी रहीन अनी high turret chamber where the light dripped upon the pale canvas only from overhead but he the painter took glory in his work glory in his work when he was very much engrossed and he was very much inclined to his work passionately so he was uh sketching he was making painting of his portrait of his wife a portrait of his wife so he was fully uh giving his attention to the painting which went uh on from hour hour to hour hour to hour content from day to day and he was passionate and wild and moody man passionate थियो दम चानी एब अफेक्शनेट थियो दम चानी एब अफेक्शनेट थियो कुने चीज परती असदे चानी मंदी नी passionate एब लागी एब लागी खालको वाइल की सिमको वो बिकेम लुस्ट इं रिव रिवरीज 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 मिन्स ज्यद्रीमिंग एब ज्यद्रीमिंग रियलिटी वांदा पिन बाहरा आथ माचन रमाउने थियो द्रीमी वोल मा रमाउने खालको वेक्शनेट थियो so that he would not see that the light which fell so ghastly in that lone turret wither the health and spirit of the bride because of lack of light. The health and spirits of his brideatta पाइन बीजिबली तु अलबाटी तु उनको कंडिशन अरुस अपाईल देखित तरहा उल्लाचन तु फिल भाया ना तु चित्र बभवने करम मा आर्ट करम मा इसकेश गरम मा तो अधम ब्राइट चाने आपने वाफ चाने पेल भाया को उले देखेना पालागिश हेंटチャे को जिसे पहिएड पास बातु हेंगे करम में से लस बाताली आपने डिखेढ आपने रेलिस्टिक अट्रमा डाइफ स्थीआः खेढ लाइख पेंटर वू हाई रिनन तुक और वीड और बर्निग प्लेजर इन थाक्स रहा उँ आपनो अजबन चाहिन तो पेंटिंग गरने करमा तो पैसोने पारा पेंटिंग गरने करमा जुन खुशी थेओ तो खुशी देखर उनि के बोलिनन आपनी कंपलें गरिनन तो अजबन खु आपनी काम गरियो का दिन रात काम गरियो पेंटिंग ब्राउने काम गरियो एन एट हु ग्रिव डेली मोर डिस्पिरिटेड और वीक तरा उनि भीन दिन परती दिन चाहिनी वीक कमजोर हुजे गयरी के थिन एन इन शुद एन इन शुद एन इन शुद सम हु भीहल द पोर् कुरा कारे सानो आवाज मां सानो पोईस मां एज अफो माइटी मार वले एद्टम चमतकारी रुप को पोर्टेट एद्टम सेम रियल ते वो पोर्टेट मां जुन ज़सको पोर्टेट बना को सो किस्ते ब्यग थी यह रियल अप्रूफ नोट लेस्ट अफ देप लॉव फोर्टेट देन अफ इस दीप लॉव फ्रॉम यह डिपिक्टेट शुर्प्रा सर पासिंग ली वेल असध्दे राम बहत होंगा बड़ा जुन उसको पेंटिंग बनाये को तियो तियो केटी को तियो वाइफ को लेचिन पोर्ट लिए अनि झीप इन बट अल अट लंथ आट लेंथ, ईस दीप लेवर द्रॉव द्रीव निरार काम सखेना सखेना आट अटेग दियो तकया लामब समय समय काम सब्सक्रीक पोर्टिंग पैंटिंग लिए पाइन ली अनिग होजाह डिवुन पागल शाट था अनि दारीक त even to regard the countenance of his wife आपनो वाइफ को मिर फ्रोर को सकटो भेलो कहों कि वाइडा सुख का५। सो मेरी लिए इनन व एवन त रिगार्गाल को इस सीक स्वख में रिस द्क जिए ए ह identifies when भाते र का थे खो एटींग्य of her who sat beside him and then many weeks had passed and but little remained to do save one brush upon the mouth and one tint upon the eye the spirit of the lady again flickered as a flame within the socket of the lamp the spirit of the lady flickered as a flame within the socket of the and then the brush was given and then the tint was placed and for one moment the painter stood entranced before the work which has routed but in the next while he had gazed and grew tremulous and very pallid and august and crying with loud voice this is this is indeed life in itself oh my real life like the life like the art boy when he was happy to do it meanwhile turn suddenly to regard his beloved she was dead tada pa tdi uusko wife ko mirthu uncho yoo baiyo amuro oval portrait story ko summary abo mo arko video ma yais story song a samandit exercise aroko solution lera nod g तेतीन जर्कुल लागे बिदा चाहांचु तन्य बाद